नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जब हमारे घर में पके हुए केले आते हैं और अगर बच जाते हैं तो ज़्यादा पक जाने के कारण उसे कोई खाता नहीं है, तो उस केले को फेंकने के पहले ये वीडियो ज़रूर देखें और इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। ये recipe आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए हम ये banana balls बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने तीन पके हुए केले ले लिए हैं और केले को हमने छील लिया है। और अब हम एक मिक्सर ग्राइंडर ले लेंगे और इस जार में हम इसे तोड़ करके ऐड कर देंगे। इसे हमें ग्राइंड करके एक फाइन पेस्ट रेडी करना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप दूध और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे 4 टेबल स्पून चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो आप थोड़ी चीनी और ऐड कर सकते हैं। और इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे 3 इलायची, इसे हमने तोड़ करके इसके छिलके को हटा दिया और सिर्फ सीड हम इसमें ऐड करेंगे और इसे ग्राइंड करके एक फ़ाइन पेस्ट रेडी कर लेंगे। ये देखिए पेस्ट रेडी हो चुका है। तो इसे एक हम बॉल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप गेहूं का आटा और इसे अब हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है जिससे कि इसमें लम्प्स ना रहें। और अब हम ऐड करेंगे 1/2 कप चावल का आटा। आप चावल के आटे की जगह सूजी भी ले सकते हैं। और इसे भी मिक्स कर लेंगे। देखिए अब ये हमारा बैटर रेडी हो चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 पिंच baking soda, इसे खाने वाला सोडा भी बोलते हैं। और इसे भी अच्छे से इसमें हमें मिक्स कर लेना है। और उसके बाद हम इसके छोटे-छोटे balls बना करके इसे फ्राई करेंगे। हमने इसे फ्राई करने के लिए पहले से तेल गरम होने के लिए रख दिया था और इसे चेक कर लेते हैं। तेल हमारा अच्छे से गरम हो चुका है। तेल को हमें इसी स्टेज तक गरम करना, बहुत ज़्यादा गरम हम नहीं करेंगे, नहीं तो हम जो balls बनाएंगे वो ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे।
और इस तरीके से हाथों की सहायता से हमें छोटे छोटे balls बनाने हैं। balls आप अपने पसंद के अनुसार छोटे बड़े बना सकते हैं। देखिए, इस तरीके से हम एक बार में हमारे पैन में जितने balls आ सकते हैं, हम बना लेंगे। और इसे दो से तीन मिनट इसी तरीके से छोड़ देंगे बिना चलाए हुए। ये सारे balls ऊपर आ चुके हैं, तब हम इसे चलाना शुरू करेंगे। और इसे इस तरीके से लगातार चलाते हुए हम गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो रहा है और इसे हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन करना है। ये सारे balls हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो अब हम इसे निकाल लेंगे और इसी तरीके से सारे balls को बना करके रेडी कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे लग रहे हैं, बिल्कुल गुलाब जामुन के जैसे। तो आप एक बार पके हुए केले का balls बना करके ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि मेरी recipe आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं एक नई recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में।